दोस्तों आज हम आपको रिवाइनिंग करना चिकाएंगे आर्ट सलोट का जो मारा टेवल फेन होता है पुराने मोडल का iR slot में जो आता था चोड़े स्टेटर में आता था व कीट की इसके स्टेटर की Speech कोईल डलेगी और यह कॉयल की इन्च है दौस्टो पूरिए 1 इंच की कॉयल की length Tous यह रहे दो और आपने चार चार कोईल मिन्स चार कोईल आपने स्टार्टिंग बनानी चार रनिक बनानी है तो डाटा दोनों में सेम रहेगा 1400 RPM का ये फैन है और हमारा ये फैन आपको रिवाइंड करके दिखाएंगे इस तरह के आपने क्या करना है कि एक इंची वाले आपने क्या करना है फर्मा बना लेना है फर्मे में आपने कोईल को साइज निकाल करके बना देना है और दोस्तो इसमें जो round की बाद करेंगे जो turn है तो इसकी turn दोस्तों आपने 900 रखने हैं 900 turn पर coil में रहेगा ही रहेगा और 35 नंबर वायर्स में से rewind कर रहा हूं copper वायर्स है दोस्तों आपने इस तरह से इसमें डाला है coil को इस तरह से चोड़ा कर लेंगे आप coil को तो ये बड़े आसानी से डल जाए की आपको ये rewind करने के लिए दोस्तों ज्यादा मेहनत की भी इसमें आवशकता नहीं होती क्योंकि छोटा coil बनता बड़े आसानी से बन जाता है और थोड़ा डालने में थोड़ी problem ये आती है कि जो दूसरे side के जो coil है उसके साथ हमने टेस करके डालना होता है तो आपको वह और connection जो है मैंने लाश्ट में आपको screen shot आप ले सकते हैं मैंने वीडियो के बीच में भी इसका photo डाल रखा है एक जो कि इसके connection का photo है आप उसके connection किस तरह से करेंगे ठीके दोस्तों इस तरह से मैंने यहां पर यह डाल दिया तो इसका भी मैं इसके अंदर डाल लेता हूं दूसरे कोईल को भी दूसरे के साथ अब इसके आगे से आगे दोस्तों इसी तरह से सारे के सारे हमारे कोईल जो है वो डलेंगे और इसके जो राउंड है पर कोईल का उसमें 900 राउंड हमने डाले हैं एक इंची कोईल बना करके राउंड में और दोस्तों इसके जो 8 कोईल आप कोईल में सिसके 4 स्टार्टिंग के होगे और 4 रनिंग के होगे वीडियो तोड़ा लंबा है पर आप देखते चाहिए आपको मज़ा आएगा वीडियो देखने में सीकने में यह दिश्रीकने शोकी ने आप तो वीडियो स्किप करके ना देखा करें क्योंकि कुछ इंफ कोमें ये जाते हैं कि अल्ग अल्ग स्लोट होते हैं दोस्तों टो खुले गारण हो जाता दूसरा कोन तो आप एक लकड़ी की फटी ले लिजिए बांस होता है बांस का फटी ले लिजिए उससे आप इस तरह से उसको आगे पैना करके इस तरह से आप आसानी से इसमें डाल सकते हैं ठीक है दोस्तो यदि आप थोड़ थोड़े कोईल को मिस थोड़ थोड़ी तारों को डालेंग आपको मेरे चैनल पर जानकार इंबलती रहेगी और आप अच्छे से काम सीख पाओगे अपना अच्छा रोजगार कर पाओगे तो दोस्तों हम इसको पेपर को लगाने के लिए आप इसको दुड़ा लें और यह अच्छे से भाण देता हूँ पूरी तरह से कि रिवाइंड करने के बाद आपको किस च्रहां से दिखेगा इसी तरह से आपने सारे कोई एक ऊपर iq laying चड़ाते हुए आपने आगे सारे के SART कोई डाल देने के चार कोई डाल काई तक है यह दिएक दॉस्ता से आपने कोई डालने के और insulation weak होने के कारणने क्या होता है wire इसका short हो जाता है तो ये पुरा पुरा पंका short हो जाता है एक coil भी नहीं निकलता बाहर और पुरा हमें rewind करना पड़ता है ये देखें के दोस्तो हर coil के 2-2 हमारे सीरे निकल के आए तो 8-2-16 हमारे ये सीरे इसके wire के निकल के आए main problem ही दोस्तों यहीं आती है connection उल्टा सीधा हो जाता है तो आपका पंका जल्दी से work नहीं करता और जल जाता है इससे बचने के लिए दोस्तों हम आपको एक तरीका बताएंगे अच्छे से तो हमने क्या करना है दोस्तों हर एक coil को छोड़के एक coil को छोड़के हमने चार coil के सीरे हमने बाहर को कर लेने है ठीक है दोस्तों और चार coil के सीरे हमने अंदर को कर लेने है दीके यह आठ coil है हमारे तो आठ में से हमने क्या करना दूसरे coil को अगले से दूसरे coil के हमने क्या करना है मिन्स एक कोईल को बीच में छोड़का आप कोई से भी ले सकते हैं तो आपने क्या करना है अंदर कर देने हैं और चार कोईल के सीरे आपने मतलब कि आठ सीरे आपने बाहर कर देने हैं तो हमने ये देखे जैसे इस तरह से बाहर कर दिया अंदर रख लेंगे और कुछ को हम बाहर रख लेंगे चार को अंदर रख लेंगे चार के सीरे को हम बाहर रख लेंगे अब देखे हमारा पाइए वाले सीरे यहां बच जाते हैं चार दुनी आठ हमारा पाइए यहां पर वायर निकल के आगे है connection वाले तो हम इसे किस तरह से करेंगे ठीक है दोस्तो इसको करने के लिए सबसे आसान तरीका है आपने जिस तरह से मंधानी की motor rewind किये आपने उसी तरह से करना है चार starting के बनेगे चार running के बनेगे ठीक है तो हम इस तरह से को इसके अंदर डाल देते हैं ठीक है अब महरबाद दो ये बचे ठीक है दो ये वाले दो ये वाले दो ये वाले दो ये वाले तो दो ये वाले तो दोस्तो इसको क्या करना है आपने इन में से किसी भी एक को कहीं से भी आप ले सकते हैं एक कोईल के एक सीरे को आपने छोड़ देना है ठीक है एक सीरे को हमने चोड़ देना है तो इसको छोड़ देंगे तो इसके ओपर आप इस तरह से अंगली से लेपेट करके इसकी कोईल सी यहाँ पर रख दीजिए ताकि आपको यह याद र आपने क्या करना है यह देखिए अगले वाले ही सीरे से आपने अगले वाले को जोइंट कर देना है ठीक है हम यहां यह कर देंगे जोइंट इस तरह से मिस कोईल के पहले से पहला और आखरी से आखरी आपने इस तरह से कनेक्शन करने है ठीक है अब हमने इसको पहले से पहले के connection कर दी है मिस पहला तो हमारा ये वाला पर हमने इसको आखरी माना क्यूंकि हमने इदर को शुरू किया तो हमारा पहला ये वाला होगा ठीक है तो हमने इससे slip pipe ले लेना है एक नंबर तो एक number sleep pipe में हम इसके connection करके इस तरह से इसको रख देंगे ठीक है अब आपने आपने क्या करना है अगले वाले जिस कोईल में आपने connect किया उसी का एक सिरा ले लेना है ठीक है उसको ये आखरी वाला है ना ये पिछले वाला सिरा है तो उससे अगले वाले कोईल के भी पिछले ही वाले सिरे से आपने इसको connect कर देना है इस तरह से मिस अगले से अगले वाला connect करना है और पिछले से पिछले वाला सीरा आपने connect करना है ठीक है दोस्तों तो आप इस तरह से इसको connect कर देंगे इसमें slip pipe डाल देते हैं हम और इस तरह से इसको यहाँ पर और यह connection यह वाला आप इस तरह से भी कर सकते हैं और इसके उपर आप सोल्डरिंग करके भी करते हैं यह दिस सोल्डरिंग करोगे तो आपका काफी ज़्यादा अच्छा रहेगा हीट अप होने कोई जूरत नहीं है लूज कनेक्शन आपने नहीं करने है आपके पंके के लाई बहु ey जादा बढ़ जाए है अब देखेए इसका पहले वाला बचा तो इसके पहले वाले सीरे से हम इसको कनेक्ट कर देंगे तो हमारबा कुल दोस्तों क्या होगा कि हमारबा दो सीरे बाहर छुट जाएंगे कौन से वाले आखरी आखरी वाले ठीक है तो हमारबा ये आखरी आखरी वाले सीरे इसमें छुट जाएंगे मैं इसको connect कर देता हूँ एक नमबर स्लिप पाइप डाल करके इस तरह से आपने इसको लगा देना है और इसको connect आपने कर देना है तो ये मारबा एक ये चुटा है आखरी वाला सीरा और एक ये सीरा मारबा आखरी वाला चुटा है दो सीरे हमारे स्टार्टिंग के चुट गए है चाहे आप इसको स्टार्टिंग बनाओ चाहे आप इसको रनिंग बनाओ मैं इसको स्टार्टिंग ही बनाना चाहूँगा इसके बाद अंदर वाली वायर का भी दोस्तो इस तरह से ये आपने connection करने है जितने आपने आठ सीरे अंदर को छोड़े है आपने दो दो सीरे है चार कोईल गए तो आपने इस तरह से पहले से पहला आखरी से आखरी पहले से पहला आखरी से आखरी इस तरह से आपने कनेक्ट कर देने है कोईल के सीरों को ठीक है इसको कनेक्ट करने के बाद दोस्तों क् मैं आपको दिखा दूंगा और इसको फटाक्स कर दें दो स्लिप आइप मैं डाल दिये हैं कनेक्शन के लिए ताकि याद रहें कि कौन सा कहां से आया है ठीक है नहीं तो याद में दें तो दोस्तों कि आपका यह स्टार्टिंग था यह रनिंग था आप स्रीज लेंप से भी तो दोस्तों इस तरह से हमने इसके चार सीरे बाहर निकाल लिये हैं तो स्टार्टिंग नो रनिंग था यह रनिंग में छो स्टार्टिंग की उसमें क्या करूंगा दोस्तों कि अपना जो नीले गलर का वायर है वो दो वायर में यहाँ पर connect कर दूँगा बाहर वाले में आपने इसको याद रखना है कि आपने starting का कोई सा बना है running का कोई सा बना है तो आपको वहाँ बाहर भी याद रहना चाहिए जब आप बोडी फिट कर दोगे इसकी कि आपका स्टार्टिंग कौन सा है रनिंग कौन सा है तो उसी के दौरा आपका ये फैंच चलने लगजेगा और ये अच्छी तरह से आपने ये जिसमें डाटा डाला है अच्छी तरह से और बीच में सेपरेट पेपर आपने हर कोईल के बीच में डाला है सिलिंग फैन में भी दोस्तों आप यदि हर कोईल के बीच में सेपरेट पेपर डालेंगे तो आपके पंखी के गरंटी दोग नहीं हो जाएगी और इसकी लाइफ आपकी बढ़ जाएगी इसममें वारिश अच्छी quality का डालें वारिश अच्छी quality का डालोगे तो दोस्तो आपका पंखा जो है वह अच्छे से वर्क करेगा तो इस तरह से मेरे यहाँ लिड लगा दिये तो हम के यह वाले लिड भी लगा देता हूं ठिके दोस्तों अभी फटा फटना में लगा देता ओूं फिर आपको दिखाता हूं टो मैं यहांपर इसको नेले वाली लीड़ यहांपे भी connect कर देता हूं जो कि मैंने starting कोयल बनाई है तो इस तना साथ आपने यहांपर जब connection करना है दोस्तों यहां पर आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको यहां सॉल्डरिंग करनी है मैं तो आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ कि इसमें स्लिप पाइप चड़ा करके ताकि जल्दी से वर्क हो सके वीडियो जाद लंबा ना हो ठीके दोस्तों तो यहां पर आपने क्या करना हैं कि आप सॉल्डरिंग करनी है हर कनेक्शन जो वाइंडिंग के बाद कोई सा भी कनेक्शन हो दोस्तों आप यदि सॉल्डरिंग करोंगे ना तो आपका पंखा कहीं नहीं जाने वाला है ठीका दोस्तों तो मैं इसको फटावर से रिवाइड कर लेता हूँ और इसकी दोनों तारे निकाल देता हूँ इस तरह से दोस्तों हमने ये चारो लीड निकाल दिये बाहर दोस्तों तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा आपको दोस्तों कमेंड में जुरूर बताएं चैनल को सस्क्राब जिरूएं